वेलकम टू माई यूटूब चैनल आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे एप्लिकेशन ओफ फर्स्ट ला ओफ थर्मो डिनमिक्स तू फ्लो प्रोसेस तो अगर आपको लेक्चर की पीडियाफ चाहिए तो आप टेलिग्राम जोइन कर सकते हैं टेलिग्राम लिंक डिस्क्रिप फ्लो प्रोसेस कौन सी प्रोसेस होती है वो प्रोसेस जो परमिट करेंगी मास ट्रांसफर या वर्किंग संस सबस्टांस ट्रांसफर टू एंड फ्लो फ्रो फ्रों दा सिस्टम इस नोन एज फ्लो प्रोसेस फ्लो प्रोसेस में मास एंटर करेगा सिस्टम से एंड लीव करे यानि कि work done होने के बाद में leave कर जाएगा मास सिस्टम से बहर flow process मेली two types की होती है study flow process and unsteady process प्रैक्टिस इंगेनरी प्रैक्टिस में हम मेली consider करते है study flow process तो study flow process equation हम आज discuss करेंगे तो कुछ condition drive करने से पहले जर्णल जो study flow equation है flow process के लिए तो कुछ conditions हैं जो कि हमें देख लेने चाहिए वो condition क्या है जो satisfy करनी होती है process के दोरान क्या है mass flow through the system remain constant यानि कि mass entering and mass जो leaving जो system से बाहर जाएगा वो क्या रहेगा constant यानि कि mass flow रहेगा system के दोरान constant रहेगा this state of fluid at any point in a system is constant at all time fluid जो भी enter करेगा जो भी हमारा working substance है उसकी state जो रहेगी system leave करते time या system के दोरान रहेगी वो same रहेगी यानि कि state of the system अगर वो liquid है तो liquid रहेगा gas है तो gas रहेगा then क्या है rate of transfer जो heat transfer and work transfer जिस rate से हो रहा है system में वो क्या रहेगा constant रहेगा यानि कि rate of heat transfer and work transfer rate constant रहेगा then rate of energy transfer at the boundary is constant and energy content by the fluid at any point remain constant यानि कि कि rate से energy transfer करेगा boundary से वो constant रहेगा और जो energy जेतना fluid ने केरी किया है किसी एक particular point पे वो constant रहेगी energy हमने माल लिया क्या माल लिया कि consider किया एक open system है जिसमें की working substance substance है वो flow कर रहा है at a study rate लेट माल लिया कि mass है जो working substance का mass m है जो enter करेगा system में और leave करेगा system से जो enter करने वाला system है वो यहां से enter करेगा one one section से enter करेगा और जो system यह हमारा system है और system से जो बाहर जाएगा वो क्या है हमारा two two section से बाहर चला जाएगा system के ठीक है कुछ condition है कुछ parameters है जैसे कि p1 and p2 pressure of the working substance at inlet and outlet यानि कि जो inlet and outlet पर pressure की वैलू है वो p1 and p2 है और जो one state denote कर रही है inlet के लिए two state denote कर रही है outlet के लिए और यह जैड़ वन जैड़ टू क्या है डैटम यह है डैटम या डैटम हाइट इनलेट जैड़ एटम हाइट आउट यह क्या है जैड टू है देन जीवन एड़ यह क्या है जैड़ टू है दैन तीक्न यह क्या सीवन चीटू वैलोसीटी यह वरकिंग system then V1 V2 is the volume of working substance entering and leaving the system U1 and U2 internal energy of the working substance and at inlet and outlet तो यह कुछ parameters हैं जो कि हमें देखने हैं study flow energy equation derivation के सब्सक्राइब कर रहा है और हमें पता है energy जो एंटर कर रही है सिस्टम पर यानि कि energy जब system पर एंटर कर रही है तो उसके पास में कौन-कौन सी energy होंगी internal energy plus kinetic energy plus potential energy plus flow energy plus heat जितना सप्लाइड करेगा वो सिस्टम में तो इतनी सारी energy entering के दोरान होंगी जो हमारा system है और इसी तरीके से जब leave करेगा उसके पास में भी internal energy kinetic energy potential energy flow energy है जो वर्क जो system के दोबारा मिलेगा यह energies available होंगी तो इसको हम mathematical term में हम लिख सकते हैं कैसे लिख सकते हैं जो इंटल energy को u से denote किया तो इंटल energy at inlet u1 and kinetic energy क्या होती है हाफ mv2 होती है तो जो velocity को c1 से denote किया है इंटल तो हाफ mc1 square आ जाएगा और potential energy होती है due to the gravity तो यह क्या हो जाएगी mg1 mmz1 into g यह acceleration due to gravity और यह mass of the substance और z क्या है डेटम की height है at inlet पे और फ्लोव energy को denote करते हैं PV से तो at inlet पे क्या जाएगे p1 v1 and heat supplied system ही आ जाएगी क्यों तो जो total energy आएगी सिस्टम की at inlet ही आ जाएगी similarly outlet पे हम इसको लिख सकतेंगे लिखे लेंगे यानकि u2 mc plus mc2 square divided by 2 mz2 g plus p2 v2 plus w और जो assumption क्या है जो हमने माना है कि जो energy enter करेगा और leave करेगा सिस्टम से वह constant रहेगा वह equal रहेगा तो इन दोनों को हम equate कर देंगे ठीक है तो इन दोनों को हमने equate कर दिया energy at entering and energy at outlet हमने equate कर दिया ठीक है तो और एक condition क्या है कि जो enthalpy है working substance की यहनकि h enthalpy क्या होता है internal energy plus flow work होता है तो enthalpy at working substance की जो enter कर रहा है उस दोरान क्या हो जाएगी u1 plus p1 v1 similarly enthalpy of working substance जब leave करेगा जब क्या होगी u2 plus p2 v2 ठीक है यह internal energy plus flow work होती है enthalpy तो हम इसको u1 plus p1 को h1 के equate कर सकते हैं और h2 is equal to u2 plus v2 v2 तो इस तरीके से हमारी equation यह आ जाएगी और यह क्या है study flow energy equation this is the study flow energy equation और mass flow rate continuity equation के द्वारा हम क्या निकाल लेंगे mass flow rate क्या होता है यह जो रहेगा mass flow rate क्या हो जाएगा a1 v1 divided by v1 at section 1 is equal to a2 v2 divided by v2 ठीक है और v क्या है specific volume specific volume of the working substance यह था discussion I think आपको helpful लगाओगा अगर वीडियो helpful लगी है आपको lecture coming चाहिए तो आप मेरे चैनल पर बने रहने के लिए subscribe कर सकते हैं और अपने बिग्नेस्ट नष्ट